यहाँ आ जाता है आर्ट ऑफ साइंटिफिक राइटिंग। आपको बोलना होता है, आपको शो करना होता है कि why you are worthy to work in the lab of that particular professor. लेकिन जो लोग नॉर्मल कॉलेजेस में हो आप वो इन टॉप रिसर्च इंस्टीट्यूट्स में आके इंटर्नशिप कर सकते हो। You have mentors जिन्होंने हार्वर्ड में इंटर्नशिप की है, जिन्होंने जॉन्स हॉपकिंस से मास्टर्स किया है। सो, आप सभी बच्चों ने आई I T NEST qualify कर लिया है, अपने dream institute IISc Bangalore, IISER, NISER, C B S जैसे इंस्टीट्यूट्स जा रहे हो, I S I C M I में जा रहे हो, IISc kolkata में जा रहे हो। लेकिन सवाल आता है कि भैया वहाँ पहुँचने के बाद हमें इंटर्नशिप्स करनी होती है, हमें साइंस के प्रोजेक्ट्स करने होते हैं, सीवी बनानी होती है, मेल्स लिखने होते हैं। इनफैक्ट बच्चे जब बीस बीस तीस तीस मेल्स लिखते हैं तब एक दो प्रोफेसर्स के रिप्लाई आते हैं। यहाँ आ जाता है आर्ट ऑफ साइंटिफिक राइटिंग या फिर conversation with the professionals, professors at the research institutes. लेकिन बच्चों को सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही होता है कि ना तो उनके पास सीवी होती है ढंग की, कोई एक्सपीरियंस नहीं होता, तो सीवी बनाएंगे भी तो लिखेंगे क्या। यही नहीं, टेम्पलेट कैसा होना चाहिए सीवी का, बहुत अनप्रोफेशनल गंदी सी सीवी बना देते हैं लोग। तो प्रोफेशनल सीवी कैसे बनाएं, मेल्स कैसे लिखे, क्या टेम्पलेट होना चाहिए। आपको बस डायरेक्ट ये नहीं बोलना है कि सर मैं इस, इस इंस्टीट्यूट से हूँ, मेरा इस चीज़ में इंटरेस्ट है, आप इस चीज़ पे काम कर रहे हो, मुझे भी काम करना है। ऐसे नहीं होता है। आपको बोलना होता है, आपको शो करना होता है कि why you are worthy to work in the lab of that particular professor. आपको प्रीवियस क्या नॉलेज है, अगर आपको मटेरियल्स, मटेरियल केमिस्ट्री में let's say covalent organic framework में रिसर्च करनी है, इंटर्नशिप करना है, तो आपको बताना पड़ेगा कि मैंने इतने रिसर्च पेपर्स पढ़े, आपके रिसर्च पेपर्स पढ़े, रिव्यूज़ पढ़े, एंड बहुत ज़्यादा मुझे ऐसा रियलाइज़ हुआ कि I have these few ideas जो हम कोवेलेंट ऑर्गेनिक फ्रेमवर्क्स में या इन पोरस मटेरियल में यूज़ कर सकते हैं। फिर कुछ चीज़ें और भी तुम ऐड करो जो भी उनके पेपर्स या रिव्यूज से पढ़े हो, एंड उसके बाद पिच इन करो कि you have these credentials and you want to do internship in their lab. इससे प्रोफेसर को फील होगा कि हाँ ये इंसान लैब आएगा भी तो कुछ काम करेगा, ठीक है। कुछ काम करवाने के लिए प्रोफेसर्स को इंटर्न्स चाहिए होते हैं, ठीक है। ऐसे नहीं होता कि बस आ जाओ और कोई भी आके काम कर लो, ठीक है। एंड बेस्ट क्वालिटी इंटर्न्स उनको चाहिए होता है। और दूसरी बात, जो स्टूडेंट्स इन इंस्टीट्यूट्स नहीं भी जा रहे हो फिर भी आप इन टॉप रिसर्च इंस्टीट्यूट्स में इंटर्नशिप कर सकते हो। जो यहाँ हैं वो तो और अच्छी जगह सोचते हैं कि अब्रॉड में चले जाएं इंटर्नशिप करने, S N Bose, Khorana programme, DAAD, unpaid internships नहीं, paid internships, fully funded internship की खोज में रहते हैं। लेकिन जो लोग नॉर्मल कॉलेजेस में हो आप वो इन टॉप रिसर्च इंस्टीट्यूट्स में आके इंटर्नशिप कर सकते हो, ठीक है। हर साल हम SciAstra में क्या करते हैं, you have mentors जिन्होंने हार्वर्ड में इंटर्नशिप की है, जिन्होंने जॉन्स हॉपकिंस से मास्टर्स किया है। मेरा ही दोस्त जो मैक्स प्लैंक में बैचलर स्टूडेंट था, बैचलर्स के दौरान fully paid internship Max Planck Germany में किया था। मल्टीपल पीएचडी ऑफर्स थे from top institutes around the world. यही नहीं, MRC funded medical research council ने इसकी पूरी पीएचडी फंड कर रखी है।
ठीक है। तो ऐसे मेंटर्स का आपको डायरेक्ट एक्सेस नेटवर्क मिलता है हमारे Internship Workshop में, जो हम आगे फिर से लाने वाले हैं, हर साल हम लाते हैं। इसमें हम अनपेड नहीं पेड इंटर्नशिप्स की बात करते हैं, कैसे अप्लाई करना है, कौन-कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। लेकिन एक बड़ी प्रॉब्लम है, मैं आप सबको बताता हूँ, आपने कोई भी हमारे गूगल फॉर्म्स को नहीं भरा है। हमने जो IAT 2024 का फॉर्म निकाला है, जो नेस्ट का फॉर्म निकाला है, IACS का निकाला है, ISICMI का, अगर आप SciAstra के स्टूडेंट हो या नहीं भी हो, अगर आप कॉलेज स्टूडेंट्स हो उनके लिए ये वर्कशॉप है, राइट। तो अगर आपने वो फॉर्म्स नहीं भरे हैं, ठीक है, उन स्टूडेंट्स को ही हम ये सारी डिटेल्स भेजेंगे, उन स्टूडेंट्स को ही ये प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप में ऐड करेंगे। और अगर आप SciAstra स्टूडेंट हो तो स्पेशल डिस्काउंट मिलेगा इन वर्कशॉप में, राइट, 25% डिस्काउंट मिनिमम तो मिलेगा ही। तो अगर आपने वो फॉर्म नहीं भरा तो अभी भी भर दो, ये मेरा लास्ट रिक्वेस्ट है, लास्ट वार्निंग है यू कैन से। अगर आपको इन कोर्सेज में, नेटवर्क में, प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप्स में एक्सेस चाहिए, ये रिसोर्सेज चाहिए, तो आप वो गूगल फॉर्म भर दो, अदरवाइज आपको वो सारी डिटेल्स हो सकता है ना मिले, ठीक है, ये मेरा रिक्वेस्ट है। एंड दूसरी चीज़, आप अगर SciAstra स्टूडेंट हो तो आपको SciAstra टी शर्ट भी मिलेगी। हम आपके IISc Bangalore, all seven IISERs, NISER, C B S, I S I C M I मिलने आते हैं हम बच्चों से। हर साल हम इतने सारे इंस्टीट्यूट्स जाते हैं, उनको टी शर्ट लेके जाते हैं फ्री में, तो ये तो फ्री बेनिफिट्स हैं, वो तो नहीं ही मिलेंगे आपने वो अगर SciAstra स्टूडेंट है और फॉर्म नहीं भरा है तो, ठीक है। तो मुझे यही बताना था, ये सारी चीज़ें और भी बहुत सारे प्लान्स हैं आप सभी कॉलेज स्टूडेंट्स के लिए। एक बार आप इंस्टीट्यूट्स में पहुंच जाओगे, SciAstra वहाँ भी नए नए साइंटिफिक राइटिंग की वर्कशॉप, इंटर्नशिप की वर्कशॉप, आगे प्लेसमेंट्स के लिए हम काम करने जा रहे हैं, कुछ आगे के बहुत सारे प्लान्स हैं, उनकी एक्सेस आपको नहीं मिलेगी। तो प्लीज़ मैंने फॉर्म्स के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है, उनको ज़रूर भर देना एंड ये मिस मत करना, ठीक है। अगर आप SciAstra स्टूडेंट हो तो बहुत बढ़िया बात है, बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलेंगे ही, डिस्काउंट्स मिलेंगे, टी शर्ट मिलेगी। नहीं भी हो तो आप भर सकते हो ताकि आपको इन कोर्सेज के बारे में, इन चीज़ों के बारे में आगे अपडेट मिलते रहे। एंड बहुत अफोर्डेबल कोर्सेज होंगे, डोंट वरी अबाउट इट, मतलब बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल। एंड उसके बाद हम वीकेंड्स में चीज़ें क्लासेस लेते हैं ताकि आपका भी कॉलेज डिस्टर्ब ना हो वीकडेज में, ठीक है। यही बोलना था, जल्दी से फॉर्म डिस्क्रिप्शन में भर दो एंड मिलते हैं इन वर्कशॉप में।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए SciAstra और करें अपने IAT and NEST का सपना साकार। Download the app now.